नमस्कार दोस्तों, Rgk coaching में, कोचिंग के इस यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर स्वागत है। दोस्तों, आज हम सर्वनाम के बारे में पढ़ेंगे। टॉपिक शुरू करने से पहले एक महत्वपूर्ण बात, हिंदी व्याकरण के अंदर कई ऐसे टॉपिक जो हमें देखने में बहुत आसान लगते हैं, जैसे सर्वनाम देखने में बहुत आसान लगता है, लेकिन मैंने ये देखा है कि प्रतियोगी परीक्षाओं में कई युवा जो है इसके प्रश्न जल्दबाजी में गलत कर बैठते हैं। हम इसकी पूरी समझ नहीं होने की वजह से प्रतियोगी परीक्षाओं में जहाँ हमारे सामने उत्तर हमारे सामने होता है, चार विकल्प में से हमें चुनना होता है, हम परीक्षा हॉल के बाहर आते आके डिस्कस करते हैं तो पता चलता है कि ये हमने गलत कर दिया, क्योंकि व्याकरण के अंदर कई अपवाद है, उन छोटे छोटे अपवादों को जानना बहुत जरूरी है। जैसे सर्वनाम में भी, जैसे पुरुषवाचक सर्वनाम में भी वे, यह, ये शब्दों का प्रयोग होता है, और निश्चयवाचक सर्वनाम में भी वे, यह, ये शब्दों का प्रयोग होता है। अब किस संदर्भ में वो प्रयोग हो रहा है उसके आधार पर निश्चय किया जाता है कि वो पुरुषवाचक सर्वनाम है अथवा निश्चयवाचक सर्वनाम है। इसके अलावा आप शब्द का प्रयोग पुरुषवाचक में भी होता है और निजवाचक में भी होता है। इसके अलावा कई सर्वनाम शब्द जो है वो विशेषण के रूप में, सर्वनाम, सार्वनामिक विशेषण के रूप में भी प्रयोग होते हैं, तो उनके बीच में क्या अंतर होता है ये भी जानना जरूरी है। तो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको कई छोटी-छोटी बातें सीखने को मिलेगी। और प्लीज वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जो घंटी का निशान है उसको जरूर दबाएं, उसको घंटी के निशान को दबाना ना भूलें ताकि नया वीडियो अपलोड होते ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो दोस्तों, सर्वनाम की परिभाषा पढ़ने से पहले हम इसको एक प्रैक्टिकल तरीके से समझने का प्रयास करेंगे। सर्वनाम वाक्यों में संज्ञा, संज्ञा यानी नाम। संज्ञा वाले वीडियो में मैंने बताया है कि नाम ही संज्ञा है। किसी भी व्यक्ति, वस्तु, स्थान को हम जो नाम देते हैं वही संज्ञा है। तो उसकी पुनरावृत्ति यानी बार बार प्रयोग में आना बचाने के लिए संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है सर्वनाम कहे जाते हैं। जैसे एक उदाहरण के द्वारा हम समझेंगे, जैसे राम स्कूल नहीं आया क्योंकि राम बीमार है। अब यहाँ पर राम शब्द दो बार आया, अब इसको दूसरी बार आने से बचाने के लिए हमने क्या किया, राम स्कूल नहीं आया क्योंकि वह बीमार है, तो हमने वह शब्द उपयोग किया, तो यह वह शब्द जो है वो सर्वनाम है, यानी संज्ञा के स्थान पर आया। तो अब इसकी परिभाषा देखिए आप, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। ये जो राम संज्ञा थी इसके स्थान पर क्या प्रयुक्त हुआ, वह शब्द प्रयुक्त हुआ, तो ये वह शब्द जो है वो सर्वनाम है। इस प्रकार के जो भी शब्द है अलग अलग वो सारे सर्वनाम होते हैं। तो पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन भेद है, तीनों को हम समझेंगे। सबसे पहले हम इसकी परिभाषा को पढ़ेंगे।
जिन सर्वनामों का प्रयोग कहने वाले, नंबर एक है कहने वाला, दूसरा है सुनने वाले, व तीसरा है जिसके विषय में कहा जाए के स्थान पर किया जाता है, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। तो पहला है उत्तम पुरुष, यानी बोलने वाला या लिखने वाला व्यक्ति अपने लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग करता है वे उत्तम पुरुष सर्वनाम कहलाते हैं। बोलने वाला और लिखने वाला कौन कौन शब्द है वो? जैसे मैं, हम, हम सब, हम लोग आदि। तो जैसे मैं घर जा रहा हूं, तो ये मैं शब्द उत्तम पुरुष बोलने वाले व्यक्ति अपने लिए प्रयोग कर रहा है। हम घूमने जा रहे हैं, हम सब यानी एक से अधिक लोग हैं वो अपने लिए प्रयोग कर रहे हैं, तो ये उत्तम पुरुष हो गया। दूसरा है मध्यम पुरुष। वे सर्वनाम जिन वे सर्वनाम शब्द जो सुनने वाले के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। दो व्यक्ति वार्तालाप कर रहे हैं तो वो जिसको कह रहा है सुनने वाला व्यक्ति है वो मध्यम पुरुष। इसके लिए प्रयोग होने वाले शब्द है तू, तुम, आप, आप लोग, आप सब। तो जैसे आप कल आना, तो ये आप शब्द मध्यम पुरुष। तुम खेलने जाओ, मध्यम पुरुष। अब इस आप शब्द का प्रयोग जो है वो निज निजवाचक सर्वनाम के रूप में भी होता है, जिसे हम आगे समझेंगे। तीसरा है अन्य पुरुषवाचक। वे सर्वनाम जिनका प्रयोग बोलने तथा सुनने वाले व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के लिए प्रयुक्त करते हैं, जो वहां उपयोग नहीं है उनके लिए प्रयुक्त करते हैं, वे शब्द जो है वो अन्य पुरुष सर्वनाम होते हैं। जैसे वे, वे लोग, ये, यह आदि शब्द। जैसे वे लोग कब आएंगे, तो वे लोग यानी वो इन दोनों वार्तालाप करने वालों के अलावा है, तो वो अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। अब अगला है निश्चयवाचक सर्वनाम। वे सर्वनाम जो किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध कराते हैं उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। निश्चित है वो, जिस इस इन शब्दों के द्वारा उसमें कोई संशय नहीं होता है, निश्चित वो वस्तु या व्यक्ति के बारे में बताते हैं। इसमें एक चीज और है कि निकट की वस्तुओं के लिए तो यह, ये इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है, और दूर की वस्तुओं के लिए वह, वे इनके लिए प्रयोग किया जाता है। यानी वस्तुओं के लिए ये, यह, ये, वह, वे शब्द प्रयोग किया जाते हैं। यहाँ तो ये व्यक्ति अपने लिए कर रहे हैं और यहाँ पर वस्तुओं के लिए किया जा रहा है। ये शब्द निकट की वस्तुओं के लिए और ये वाले शब्द दूर की वस्तुओं के लिए। तो ये इन दोनों में अंतर है जिसको समझना बहुत जरूरी है।
जैसे उदाहरण देखिए, यह मेरी पुस्तक है, ये एक वस्तु के लिए प्रयोग कर रहा है। ये मेरे हथियार है, ये वस्तु के लिए प्रयोग कर रहा है। वह उनकी मेज है, वे तुम्हारे आदमी है, तुम्हारे आदमी की, आदमी को एक इसके आदमी बता रहा है, एक, एक वस्तु के रूप में इसका भी उपयोग हो रहा है। तो ये और निश्चित रूप से ये इसमें किसी प्रकार संशय नहीं है, यह, ये, वह, वे, तो यह निश्चयवाचक सर्वनाम हो गया। अगला है अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनामों से किसी निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। निश्चित वस्तु का बोध नहीं होता है, अनिश्चयवाचक सर्वनाम। अब इसमें कोई, कुछ, इन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग होता है। इसमें कोई शब्द जो है वो तो प्राणी बोधक है, यानी प्राणी जो है सजीव वस्तुओं के, सजीवों के लिए कोई शब्द उपयोग होगा और वस्तुओं के लिए कुछ शब्द का प्रयोग होगा। जैसे कोई उसे बुला रहा है तो बुलाने वाला कोई सजीव प्राणी है तो उसके उसके लिए कोई शब्द का उपयोग हो गया। अब कुछ रुपए दे दो, कुछ, तो ये किसी वस्तु, रुपए एक वस्तु है उसके लिए प्रयोग हो रहा है तो वो है कुछ। तो ये दोनों कोई कुछ, ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम है और कोई प्राणी बोधक शब्दों के लिए प्रयोग होगा और कुछ जो है वो वस्तु बोधक शब्दों के लिए प्रयोग होगा। अगला है प्रश्नवाचक सर्वनाम। तो प्रश्न करने के लिए प्रयुक्त होने वाले सर्वनाम शब्दों को प्रश्नवाचक सर्वनाम कहा जाता है। प्रश्नवाचक, इसमें भी कौन, क्या, किसकी, ये प्रश्नवाचक शब्द जो है वो, इसमें कौन शब्द प्राणी बोधक के लिए प्रयुक्त होता है और क्या शब्द जो है वो वस्तु बोधक के लिए प्रयुक्त होता है। तो जैसे कौन आया था, तो ये कौन प्रश्नवाचक सर्वनाम, वह क्या है, क्या प्रश्नवाचक सर्वनाम, किसकी पुस्तक है, इसमें किसकी, ये प्रश्नवाचक सर्वनाम है। अगला है संबंधवाचक सर्वनाम। शब्द से स्पष्ट हो रहा है, इसमें भी शब्द से स्पष्ट हो रहा है प्रश्नवाचक, यानी इससे प्रश्न का बोध होता है। संबंधवाचक जो संबंध जोड़ता है, इसमें प्रयोग प्रयोग होने वाले सर्वनाम शब्द जैसे जो, वह, यानी ये दो शब्दों के बीच में संबंध जोड़ रहा है, जो, वह, जो, सो, जिसकी, उसकी, जितना, उतना आदि। तो जैसे जिसकी लाठी उसकी भैंस, यानी लाठी और भैंस के बीच में संबंध जोड़ने के लिए जिसकी और उसकी सर्वनाम का प्रयोग हुआ, तो ये हो गए संबंधवाचक सर्वनाम। जो सोएगा सो खोएगा, तो सो, सोने और खोने के बीच में संबंध जोड़ने के लिए जो और सो सर्वनाम का प्रयोग, संबंध जोड़ रहा है, संबंधवाचक सर्वनाम। वह लड़का पकड़ा गया जो कल यहाँ आया था, तो वह और जो है ये इन दोनों वाक्यों के बीच में संबंध जोड़ रहे हैं, इसलिए ये हो गए संबंधवाचक सर्वनाम। अगला है निजवाचक सर्वनाम। निज, निज का मतलब यानी अपना, निज शब्द का अर्थ होता है अपना, यानी जिन सर्वनामों का प्रयोग निज यानी स्वयं के लिए किया जाता है निजवाचक सर्वनाम कहे जाते हैं। इसके अलावा इसमें एक और चीज है कि निजवाचक सर्वनाम में जैसे आप, अपना, स्वयं, खुद आदि शब्द है। इसके अलावा ये आप शब्द जो है वो कर्ता के विषय में कुछ बताता है, पर वह स्वयं कर्ता नहीं होता है। कैसे समझेंगे इसको आप, देखिए, जैसे यहाँ तो देखिए, यह कार्य मैं आप ही कर लूंगा, यानी जो व्यक्ति है वो स्वयं अपने बारे में बता रहा है। इसमें मैं अपना कार्य कर लूंगा, मैं खुद कर लूंगा, इसमें तो जो व्यक्ति बोल रहा है वो स्वयं अपने बारे में ही बता रहा है। लेकिन इसमें मैं अपना, वह आप ही अंदर आया था, तो ये करता है, अंदर आया, ये कोई दूसरा व्यक्ति जो करता है, इसके लिए आप शब्द का प्रयोग हुआ है। तो जब कर्ता के लिए आप शब्द का प्रयोग होता है तो वो निजवाचक सर्वनाम होता है, और पुरुषवाचक सर्वनाम में तो मध्यम पुरुष के लिए आप शब्द का प्रयोग होता है। तो, तो इस अंतर को आपको समझना होगा। निजवाचक सर्वनाम में यानी जब कर्ता के विषय में आप शब्द का प्रयोग होता है तो वो निजवाचक सर्वनाम होगा, और मध्यम पुरुष में आप शब्द का अलग प्रयोग होता है। अंत में सर्वनाम और सार्वनामिक विशेषण में अंतर। जब सार्वनामिक विशेषण का प्रयोग संज्ञा या सर्वनाम से पूर्व होता है तो यह विशेषण होता है। देखिए जैसे इसमें छात्र, छात्र स्वयं एक संज्ञा है और यह, यह शब्द भी इसी के लिए प्रयुक्त हुआ है। तो संज्ञा के साथ जब उसका सार्वनामिक शब्द प्रयोग होता है तो वो सर्वनाम नहीं रह करके सार्वनामिक विशेषण बन जाता है। जैसे इसमें देखिए, यह बहुत सुंदर है तो सर्वनाम होगा, केवल यह शब्द आ रहा है, यानी किसी के लिए, जिसके लिए प्रयोग, छात्र के लिए यह शब्द हो गया प्रयोग तो ये सर्वनाम होगा। और यह छात्र बहुत सुंदर है, यानी सर्वनामिक शब्द भी आ रहा है और संज्ञा शब्द भी आ रहा है, तो ये यह शब्द जो है वो सर्वनाम नहीं रह करके सार्वनामिक विशेषण बन जाएगा। तो यदि संज्ञा के स्थान पर अकेले प्रयुक्त होते हैं तो सर्वनाम कहलाते हैं। अगर संज्ञा के स्थान पर यहाँ पे अकेला प्रयुक्त हो रहा है तो ये सर्वनाम कहलाएगा, और यहाँ पर ये जो है उनके साथ में प्रयुक्त हो रहा है तो ये सार्वनामिक विशेषण कहलाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।